नमस्कार, आज के इस वीडियो में दैनिक जागरण के संपादकीय से चार सौ इकहत्तर शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग outlines के साथ लेने वाले हैं। अगर आपको इस डिक्टेशन के outlines की ज़रूरत है तो आप हमारे shorthand team app को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको इस डिक्टेशन के पीडीएफ की ज़रूरत है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। लिंक इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। इस डिक्टेशन को हम लोग तीन अलग अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में सत्तर की स्पीड में, दूसरी बार में अस्सी की स्पीड में, तो तीसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग नब्बे की स्पीड में लेने वाले हैं। तो सत्तर की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। संसद के बजट सत्र के पहले पिछले सत्र में निलंबित किए सांसदों को बहाल करने की पहल इस उम्मीद में की गई है कि इससे माहौल को सकारात्मक बनाने और दोनों सदनों का कामकाज सुगम तरीके से चलाने में आसानी होगी, लेकिन इसके आसार कम ही हैं। इसलिए कम हैं क्योंकि बजट सत्र वर्तमान लोकसभा का अंतिम सत्र है। इस सत्र के बाद कभी भी आगामी लोकसभा चुनावों की घोषणा हो सकती है। ऐसे में बजट सत्र में विपक्ष सत्ता पक्ष के प्रति और अधिक हमलावर दिख सकता है। विपक्ष अपने हमलावर रवैये के जरिए यही दिखाना चाहेगा कि वह लोकसभा चुनावों में मोदी सरकार का डटकर सामना करने के लिए तैयार है। स्पष्ट है कि इसका असर संसद के कामकाज पर पड़ेगा। इसके नतीजे में संसद में अच्छा खासा हंगामा देखने को मिल सकता है। यह हंगामा इसके बाद भी देखने को मिल सकता है कि बजट सत्र के पहले आयोजित सर्वदलीय बैठक में पक्ष विपक्ष के नेताओं ने संसद को सही तरीके से चलाने पर सहमति व्यक्त की। अतीत का अनुभव यही बताता है कि इस तरह की सहमतियों का कोई मूल्य महत्व नहीं रह गया है। इसी कारण संसद के बाहर ही नहीं, संसद के भीतर भी विरोध के लिए विरोध वाली राजनीति ही अधिक देखने को मिलती है। इस नकारात्मक राजनीति के कारण ही संसद में राष्ट्रीय महत्व के मुद्दों पर भी कोई सार्थक चर्चा मुश्किल से ही देखने को मिलती है। पैरा बजट सत्र में अंतरिम बजट पेश होना है। अंतरिम बजट की अपनी सीमाएँ होती हैं। ऐसे बजट में किसी भी नई योजना को लागू नहीं किया जाता। केवल पहले से चल रही योजनाओं के लिए राशि आवंटित की जाती है। इसके बाद भी इसकी उम्मीद की जा रही है कि अंतरिम बजट केवल चुनावों को ध्यान में रखकर ही पेश नहीं किया जाएगा। इसका एक कारण यह है कि विपक्षी मोर्चे आईएनडीआईए में टूट-फूट के चलते भाजपा की चुनावी संभावनाएँ कहीं अधिक बेहतर नजर आ रही हैं। अनुकूल चुनावी संभावनाओं के चलते अंतरिम बजट में ऐसे कदम उठाए जाने आवश्यक हैं जिनसे भारतीय अर्थव्यवस्था को बल मिले। यह संतोषजनक है कि भारतीय अर्थव्यवस्था दुनिया में सबसे तेज गति से बढ़ती बड़ी अर्थव्यवस्था है।
अंतरिम बजट के पहले वित्त मंत्रालय की ओर से पेश विस्तृत रिपोर्ट यह संकेत कर रही है कि अगले वित्त वर्ष भी विकास दर सात प्रतिशत रह सकती है। इस पर भरोसा इसलिए किया जा सकता है क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था के आधार मजबूत हैं। इसके बाद भी इसकी अनदेखी नहीं की जानी चाहिए कि अर्थव्यवस्था के सामने चुनौतियां भी कम नहीं हैं। वैश्विक स्तर पर व्यापार घट रहा है और मैन्युफैक्चरिंग में निवेश कम हो रहा है। इसके अलावा अर्थव्यवस्था की बेहतर स्थिति के बाद भी रोजगार के उतने अवसर नहीं पैदा हो रहे हैं जितने अपेक्षित हैं। ऐसे में यह आवश्यक है कि अंतरिम बजट में भावी चुनौतियों का ध्यान रखा जाए। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। संसद के बजट सत्र के पहले पिछले सत्र में निलंबित किए सांसदों को बहाल करने की पहल इस उम्मीद में की गई है कि इससे माहौल को सकारात्मक बनाने और दोनों सदनों का कामकाज सुगम तरीके से चलाने में आसानी होगी, लेकिन इसके आसार कम ही हैं। इसलिए कम हैं क्योंकि बजट सत्र वर्तमान लोकसभा का अंतिम सत्र है। इस सत्र के बाद कभी भी आगामी लोकसभा चुनावों की घोषणा हो सकती है।
ऐसे में बजट सत्र में विपक्ष सत्ता पक्ष के प्रति और अधिक हमलावर दिख सकता है। विपक्ष अपने हमलावर रवैये के जरिए यही दिखाना चाहेगा कि वह लोकसभा चुनावों में मोदी सरकार का डटकर सामना करने के लिए तैयार है। स्पष्ट है कि इसका असर संसद के कामकाज पर पड़ेगा। इसके नतीजे में संसद में अच्छा खासा हंगामा देखने को मिल सकता है। यह हंगामा इसके बाद भी देखने को मिल सकता है कि बजट सत्र के पहले आयोजित सर्वदलीय बैठक में पक्ष विपक्ष के नेताओं ने संसद को सही तरीके से चलाने पर सहमति व्यक्त की। अतीत का अनुभव यही बताता है कि इस तरह की सहमतियों का कोई मूल्य महत्व नहीं रह गया है। इसी कारण संसद के बाहर ही नहीं, संसद के भीतर भी विरोध के लिए विरोध वाली राजनीति ही अधिक देखने को मिलती है। इस नकारात्मक राजनीति के कारण ही संसद में राष्ट्रीय महत्व के मुद्दों पर भी कोई सार्थक चर्चा मुश्किल से ही देखने को मिलती है। पैरा बजट सत्र में अंतरिम बजट पेश होना है। अंतरिम बजट की अपनी सीमाएँ होती हैं। ऐसे बजट में किसी भी नई योजना को लागू नहीं किया जाता। केवल पहले से चल रही योजनाओं के लिए राशि आवंटित की जाती है। इसके बाद भी इसकी उम्मीद की जा रही है कि अंतरिम बजट केवल चुनावों को ध्यान में रखकर ही पेश नहीं किया जाएगा। इसका एक कारण यह है कि विपक्षी मोर्चे आईएनडीआईए में टूट-फूट के चलते भाजपा की चुनावी संभावनाएँ कहीं अधिक बेहतर नजर आ रही हैं।
अनुकूल चुनावी संभावनाओं के चलते अंतरिम बजट में ऐसे कदम उठाए जाने आवश्यक हैं जिनसे भारतीय अर्थव्यवस्था को बल मिले। यह संतोषजनक है कि भारतीय अर्थव्यवस्था दुनिया में सबसे तेज गति से बढ़ती बड़ी अर्थव्यवस्था है। अंतरिम बजट के पहले वित्त मंत्रालय की ओर से पेश विस्तृत रिपोर्ट यह संकेत कर रही है कि अगले वित्त वर्ष भी विकास दर सात प्रतिशत रह सकती है। इस पर भरोसा इसलिए किया जा सकता है क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था के आधार मजबूत हैं। इसके बाद भी इसकी अनदेखी नहीं की जानी चाहिए कि अर्थव्यवस्था के सामने चुनौतियां भी कम नहीं हैं। वैश्विक स्तर पर व्यापार घट रहा है और मैन्युफैक्चरिंग में निवेश कम हो रहा है। इसके अलावा अर्थव्यवस्था की बेहतर स्थिति के बाद भी रोजगार के उतने अवसर नहीं पैदा हो रहे हैं जितने अपेक्षित हैं। ऐसे में यह आवश्यक है कि अंतरिम बजट में भावी चुनौतियों का ध्यान रखा जाए। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को तीसरी और आखिरी बार में हम लोग नब्बे की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। संसद के बजट सत्र के पहले पिछले सत्र में निलंबित किए सांसदों को बहाल करने की पहल इस उम्मीद में की गई है कि इससे माहौल को सकारात्मक बनाने और दोनों सदनों का कामकाज सुगम तरीके से चलाने में आसानी होगी, लेकिन इसके आसार कम ही हैं।
इसलिए कम है क्योंकि बजट सत्र वर्तमान लोकसभा का अंतिम सत्र है। इस सत्र के बाद कभी भी आगामी लोकसभा चुनावों की घोषणा हो सकती है। ऐसे में बजट सत्र में विपक्ष सत्ता पक्ष के प्रति और अधिक हमलावर दिख सकता है। विपक्ष अपने हमलावर रवैये के जरिए यही दिखाना चाहेगा कि वह लोकसभा चुनावों में मोदी सरकार का डटकर सामना करने के लिए तैयार है। स्पष्ट है कि इसका असर संसद के कामकाज पर पड़ेगा। इसके नतीजे में संसद में अच्छा खासा हंगामा देखने को मिल सकता है। यह हंगामा इसके बाद भी देखने को मिल सकता है कि बजट सत्र के पहले आयोजित सर्वदलीय बैठक में पक्ष विपक्ष के नेताओं ने संसद को सही तरीके से चलाने पर सहमति व्यक्त की। अतीत का अनुभव यही बताता है कि इस तरह की सहमतियों का कोई मूल्य महत्व नहीं रह गया है। इसी कारण संसद के बाहर ही नहीं, संसद के भीतर भी विरोध के लिए विरोध वाली राजनीति ही अधिक देखने को मिलती है। इस नकारात्मक राजनीति के कारण ही संसद में राष्ट्रीय महत्व के मुद्दों पर भी कोई सार्थक चर्चा मुश्किल से ही देखने को मिलती है। पैरा, बजट सत्र में अंतरिम बजट पेश होना है। अंतरिम बजट की अपनी सीमाएँ होती हैं। ऐसे बजट में किसी भी नई योजना को लागू नहीं किया जाता। केवल पहले से चल रही योजनाओं के लिए राशि आवंटित की जाती है। इसके बाद भी इसकी उम्मीद की जा रही है कि अंतरिम बजट केवल चुनावों को ध्यान में रखकर ही पेश नहीं किया जाएगा। इसका एक कारण यह है कि विपक्षी मोर्चे आईएनडीआईए में टूट-फूट के चलते भाजपा की चुनावी संभावनाएँ कहीं अधिक बेहतर नजर आ रही हैं।
अनुकूल चुनावी संभावनाओं के चलते अंतरिम बजट में ऐसे कदम उठाए जाने आवश्यक हैं जिनसे भारतीय अर्थव्यवस्था को बल मिले। यह संतोषजनक है कि भारतीय अर्थव्यवस्था दुनिया में सबसे तेज गति से बढ़ती बड़ी अर्थव्यवस्था है। अंतरिम बजट के पहले वित्त मंत्रालय की ओर से पेश विस्तृत रिपोर्ट यह संकेत कर रही है कि अगले वित्त वर्ष भी विकास दर सात प्रतिशत रह सकती है। इस पर भरोसा इसलिए किया जा सकता है क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था के आधार मजबूत हैं। इसके बाद भी इसकी अनदेखी नहीं की जानी चाहिए कि अर्थव्यवस्था के सामने चुनौतियां भी कम नहीं हैं। वैश्विक स्तर पर व्यापार घट रहा है और मैन्युफैक्चरिंग में निवेश कम हो रहा है। इसके अलावा अर्थव्यवस्था की बेहतर स्थिति के बाद भी रोजगार के उतने अवसर नहीं पैदा हो रहे हैं जितने अपेक्षित हैं। ऐसे में यह आवश्यक है कि अंतरिम बजट में भावी चुनौतियों का ध्यान रखा जाए। स्टॉप।